नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube चैनल kalamstudy में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे आज तीन मार्च को जो कृषि पर्यवेक्षक का Agriculture supervisor का एग्जाम हुआ है, उस Agriculture supervisor के एग्जाम की संपूर्ण पेपर तो हमने तीन घंटे पहले डाल दिया था, तो संपूर्ण पेपर तो आपने देख लिया होगा। अब इसकी संपूर्ण Answer key, जो Answer key लगभग दोस्तों सौ प्रतिशत सही है, लेकिन मैं इसका पूरा दावा नहीं करता क्योंकि हमने ये किसी कोचिंग संस्थान से, जो जयपुर में कोचिंग संस्थान है, उससे प्राप्त की है, तो उसके Answer key है वो आपको बता रहे हैं। दोस्तों Answer key को ध्यान से शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, एक से लेकर सौ क्वेश्चन तक सभी की Answer key एक ही वीडियो में है, तो कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं तो वो सभी क्वेश्चन आपको हमें कमेंट करके बताना है कि आपके सर हमारे इतने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर करें। यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो उसके पास जो घंटे का निशान बना हुआ है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की सूचनाएं या अन्य कोई जैसी भर्ती आ रही है तो उस भर्ती की सूचनाएं व अन्य जो भी भर्ती होगी उनकी सभी की Answer key की सूचनाएं तुरंत वीडियो डालते ही आपको उसकी सूचना पहुंच सके। दोस्तों हम रोज करंट जीके के, पॉलिटिकल साइंस के, जनरल साइंस के, जनरल नॉलेज के वीडियो बनाकर डालते हैं, तो उन सभी के लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिए हैं तथा हमारे चैनल के होम पेज पर जाकर आप वह भी जरूर देखें। दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों, अंतर्निहित शब्द का सही संधि विच्छेद होगा। तो अंतर्निहित शब्द का सही संधि विच्छेद क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर होगा ए, यानी अंतः जोड़ निहित। तो इसका राइट आंसर हो गया अंतः जोड़ निहित। तो आप अपना पेपर पास में ले लीजिए, तो एक एक क्वेश्चन मिला लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, दैत्य जोड़ अरि संधि विच्छेद का सही शब्द क्या होगा? तो इसका सही शब्द क्या होगा दोस्तों? तो इसका आंसर होगा सी सही होगा, दैत्यारी। तो दैत्यारी इसका राइट आंसर होगा। अगला है दोस्तों, संतोष शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो संतोष शब्द में कौन सा उपसर्ग है? तो संतोष का इसका राइट आंसर होगा दोस्तों सम। सम उपसर्ग है संतोष शब्द में, तो इसका राइट आंसर हो गया सम हो गया। अगला है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस शब्द में प्रत्यय का प्रयोग हुआ है? तो किस शब्द में प्रयोग हुआ प्रत्यय का? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों मोसेरा। तो इसका राइट हो गया ए, इसका सही उत्तर हो गया। अगला है दोस्तों, लाजवाब शब्द में कौन सा समास है? तो लाजवाब में कौन सा समास है दोस्तों? तो लाजवाब शब्द है, इसमें अव्ययीभाव समास है, तो सी इसका सही उत्तर हो गया। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और अपने सभी दोस्तों के साथ जिन्होंने ये पेपर दिया है, जिन्होंने नहीं भी दिया है, तो सभी के साथ व्हाट्सएप ग्रुपों में इसको शेयर जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वह कौन सा समास है जिसका उत्तर पद प्रधान होता है किंतु प्रथम पद एवं द्वितीय पद की विशेषता बतलाता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो वह पद होता है दोस्तों कर्मधारय समास, इसमें कर्म प्रधान होता है, जिसमें उत्तर पद प्रधान होता है किंतु प्रथम व द्वितीय पद की विशेषता बतलाता है, तो कर्मधारय समास इसमें राइट होगा। अगला प्रश्न है, पशु पांशुपण का क्रमशः सही अर्थ प्रकट करने वाला शब्द युग्म है। तो सही अर्थ प्रकट करने वाला शब्द युग्म कौन सा होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी जानवर, रेत और मूल्य, इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सागर का पर्यायवाची नहीं है? तो कौन सा शब्द है वो सागर का पर्यायवाची नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, सागर का पर्यायवाची कौन सा नहीं है ये पूछा गया है। तो आबूदी भी सागर का पर्यायवाची होता है, रत्नाकर भी होता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा वारिस, वारिस इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, रिक्त स्थान के लिए रेखांकित शब्द का सही विकल्प चुने। तो क्या होगा? संपन्न व्यक्ति रिक्त स्थान की व्यथा नहीं जान सकता। तो संपन्न व्यक्ति किसकी व्यथा नहीं जान सकता दोस्तों? तो संपन्न व्यक्ति, इसका राइट आंसर हो जाएगा निष्पन्न, निष्पन्न की व्यथा नहीं जान सकता। तो निष्पन्न इसका सही उत्तर हो जाएगा। सॉरी निष्पन्न नहीं दोस्तों, विपन्न होगा, विपन्न की व्यथा नहीं जान सकता। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? विपन्न। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द शुद्ध है? तो कौन सा शब्द शुद्ध है? तो इसमें दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उच्चवास, निहारिका, छत्र छाया, महात्मागण। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? निहारिका। तो निहारिका शब्द है वह शुद्ध शब्द है। नेक्स्ट है, अपनी सौजन्यता बनी रहेगी वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है? तो ये ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों। इसमें दोस्तों मेरे हिसाब से इसमें होगी वर्तनी संबंधी अशुद्धि होगी, लेकिन दोस्तों इसका सही उत्तर यदि ऑप्शन में नहीं है तो इसमें प्रत्यय संबंधी अशुद्धि मानी जाएगी। तो इसका डी आंसर सही होगा। इसके अलावा दोस्तों इसमें सही उत्तर जो होगा वो वर्तनी संबंधी होगा। नेक्स्ट है, सब लोगों से संबंध रखने वाला वाक्यांश के लिए सही शब्द क्या होगा? तो सब लोगों से संबंध रखने वाला यानी सार्वभौमिक, सार्वभौमिक जो सब लोगों से संबंध रखता है सार्वभौमिक, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है दोस्तों, डेपुटेशन शब्द के लिए उचित परिभाषिक शब्द है। तो क्या शब्द है डेपुटेशन के लिए? तो डेपुटेशन के लिए प्रतिनियुक्ति है। तो इसका राइट हो गया बी उत्तर सही उत्तर हो गया। अगला है दोस्तों, बहुत ही कठिन कार्य करना के लिए किस वाक्य में सही मुहावरे का प्रयोग किया गया है? तो चौदह नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर होएगा दोस्तों, बहुत ही कठिन कार्य करना के लिए किस वाक्य में सही मुहावरे का प्रयोग किया गया है? तो इसका सही उत्तर है दोस्तों, संस्कृत पढ़ना लोहे से चने चबाना है, कोई आसान काम नहीं है। नेक्स्ट है, प्रताप में जो ही लगाम लगाई चेतक हवा में बातें करने लगा, वह तो मेरी मुट्ठी में है, उससे तो जो चाहो काम करवा लूँ, ये तो नहीं होगा। भारतीय जवानों से लोहा लेना सरल काम नहीं है, ये बहुत ही कठिन कार्य करना है।
भारतीय जवानों से लोहा लेना सरल काम नहीं है। तो इसका राइट आंसर ये होगा। तो इसमें दो उत्तर दे रखे हैं दोस्तों, तो ये भी हो सकता है संस्कृत पढ़ना लोहे के चने चबाना है, कोई आसान काम नहीं है। तो इसका ए भी सही हो सकता है और डी भी सही हो सकता है। ज़्यादातर सही इसका दोस्तों ए सही उत्तर माना जाएगा। नेक्स्ट है, बेल का बेल गया नो हाथ की पगा भी गई, यानी बेल का बेल गया नो हाथ की पगा भी गई। लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होगा? तो लोकोक्ति का सही अर्थ होगा दोस्तों बहुत बड़ा घाटा होना इसका सही अर्थ होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो गया? सी इसका सही उत्तर हो गया। अगला है, पद्मश्री कृपाल सिंह शेखावत का संबंध है। तो पर जो पद्मश्री कृपाल सिंह शेखावत हैं इसका संबंध दोस्तों ब्लू पोट्री से है। तो इसका राइट आंसर हो गया ब्लू पोट्री। ये जयपुर के हैं कृपाल सिंह शेखावत, जो ब्लू पोट्री से इसका संबंध है। तो सी इसका सही उत्तर हो गया। अगला है दोस्तों, राजकुमार अजीत सिंह को जोधपुर का राज्य पुनर्दिलाने में किसका योगदान सर्वाधिक रहा है? तो किसका रहा है? तो वीर दुर्गादास राठौड़ का योगदान सर्वाधिक रहा है। तो इसका सही उत्तर क्या हो गया दोस्तों? इसका ए राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजस्थान में अधिकांश वर्षा किन मानसूनी पवनों से होती है? तो राजस्थान में अधिकांश वर्षा दोस्तों किस मानसूनी पवनों से होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दक्षिणी पश्चिमी हवाएं। तो इसका सी सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है, वह है निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य जसनाथी संप्रदाय के अनुयायियों द्वारा किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अग्नि नृत्य। तो जसनाथी संप्रदाय है जिसकी प्रधान पीठ है कतरियासर बीकानेर में है, तो उनके जो अनुयायी हैं उनके द्वारा अग्नि नृत्य यानी आग पर नृत्य किया जाता है। तो अग्नि नृत्य इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, राजस्थान के निम्नलिखित में से किस शहर में होली के दौरान रम्मत का आयोजन किया जाता है? तो किस शहर में किया जाता है दोस्तों? तो रम्मत का आयोजन किया जाता है बीकानेर में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बीकानेर। ये दोस्तों जैसलमेर में भी किया जाता है, बीकानेर में भी किया जाता है, लेकिन इसका बीकानेर है जो बहुतायत में किया जाता है, तो इसका राइट आंसर बीकानेर माना जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान में कृषक आंदोलन का प्रारंभ सर्वप्रथम कहाँ हुआ था? तो कृषक आंदोलन राजस्थान में प्रारंभ हुए थे, वो सर्वप्रथम बिजोलिया में हुए थे। तो बिजोलिया का किसान आंदोलन सर्वप्रथम हुआ था, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बिजोलिया किसान आंदोलन। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को एक लाइक जरूर करें तथा सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर जरूर करें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की भाषा के लिए राजस्थानी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो राजस्थानी की भाषा के लिए राजस्थानी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था दोस्तों जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन, इसका सही उत्तर हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य डेयरी विकास निगम की स्थापना किस वर्ष की गई? तो राजस्थान राज्य डेयरी विकास निगम है, इसकी स्थापना दोस्तों किस वर्ष की गई थी? इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर में की गई थी। नेक्स्ट है, संत गुण सागर व नाममाला किस संत द्वारा रचित है? तो संत गुण सागर व नाममाला किसके द्वारा रचित है दोस्तों? तो इसकी, इसका राइट आंसर हो जाएगा संत गुण सागर और नाममाला। तो ये दोस्तों दादू के द्वारा रचित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दादू। नेक्स्ट है, सुमेलित कीजिए। तो यह है ए है लूनी नदी, तो बेड़च नदी, सोम नदी और माही नदी। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो ये पच्चीस नंबर का क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा लूनी नदी कहाँ पर है दोस्तों, उद्गम स्थल कहाँ है इसका? तो लूनी नदी का उद्गम स्थल तो होगा नाग की पहाड़ियाँ, बेड़च नदी का होगा गोगुंदा की पहाड़ियाँ और सोम नदी का होगा बिछा मेड़ा पहाड़ियाँ और माही नदी का हो गया नाग पहाड़ियाँ। तो इसका दोस्तों राइट हो गया तीन एक चार दो, यानी बी उसका राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न है दोस्तों, एकलिंग महात्म्य किस भाषा में लिखा गया है? तो एकलिंग महात्म्य है ये किस भाषा में लिखा गया दोस्तों? तो ये मेवाड़ी भाषा में लिखा गया है, तो इसका सही उत्तर हो गया मेवाड़ी। नेक्स्ट है, बीजा व माला राजस्थान की किस जनजाति की शाखाएं हैं? तो बीजा व माना माला है वह दोस्तों किस जनजाति की शाखाएं हैं? वह सांसी जनजाति की शाखाएं हैं जो भरतपुर अलवर में पाई जाती हैं, भरतपुर में पाई जाती हैं। तो ये बीजा एवं माला सांसी जनजाति की शाखाएं हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी झील जगमंदिर व जगनिवास के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पिछोला झील इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो जग मंदिर और जगनिवास ये पिछोला झील में स्थित है, तो इसका राइट हो गया पिछोला झील, ये उदयपुर में है। नेक्स्ट है दोस्तों, पुरुषों द्वारा पहने जाने वाले आभूषण में निम्न में से कौन सा है? तो कौन सा है दोस्तों? तो इसका राइट हो जाएगा मुर्किया। मुर्किया पुरुषों द्वारा पहने जाने वाला आभूषण है। अगला प्रश्न है दोस्तों, चूप नामक आभूषण का संबंध किससे है? तो चूप नामक जो आभूषण है दोस्तों उसका संबंध किससे है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दांत। जो चूप दांत में पहनी जाती है तो इसका राइट हो जाएगा दांत। अगला है, गमेती निम्नलिखित में से किस जनजाति के लोगों के नेता हैं? तो गमेती हैं वह दोस्तों भील जनजाति के नेता हैं, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा भील। अगला है दोस्तों, कटारगढ़ राजस्थान के किस किले का निवास क्षेत्र है? तो कटारगढ़ दोस्तों राजस्थान के कुंभलगढ़ किले का निवास स्थल है, तो इसका राइट हो जाएगा कुंभलगढ़। अगला है दोस्तों, केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? रिक्त स्थान में स्थित है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? जोधपुर। तो केंद्रीय मरु क्षेत्र अनुसंधान संस्थान जोधपुर में स्थित है।
नेक्स्ट है, राजस्थान कबीर यात्रा का संबंध निम्नलिखित में से किस क्षेत्र से है? तो राजस्थान कबीर यात्रा है, इसका संबंध दोस्तों किस क्षेत्र से है? तो ये गायन से है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा गायन। अगला है, निम्न में से असंगत युग्म को छांटिए। तो 35 नंबर का क्वेश्चन है, तो असंगत युग्म है उसको छांटना है। तो ग्रीष्म महोत्सव कहाँ होता है दोस्तों? तो ये माउंट आबू में होता है। चंद्रभागा मेला झालावाड़ में बढ़ता है। हाथी महोत्सव जयपुर में बढ़ता है। तो ऊंट महोत्सव है ये जैसलमेर में नहीं होता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऊंट महोत्सव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में निम्न में से किस स्थान पर उड़न गिलहरी पाई जाती है? तो किस स्थान पर उड़न गिलहरी पाई जाती है दोस्तों? तो उड़न गिलहरी पाई जाती है कहाँ पर पाई जाती है? सीता माता वन्य जीव अभ्यारण्य में पाई जाती है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में लांगुरिया गीतों का संबंध है। राजस्थान में लांगुरिया गीत हैं वो कहाँ गाए जाते हैं? तो इसका संबंध कौन सी माता से है? शीला माता से है, करणी माता से है, बाण माता से है या केला देवी से है? तो इसका सही उत्तर है वह क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका केला देवी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बाला किला राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो बाला किला दोस्तों किस जिले में है? तो बाला किला है वह राजस्थान के अलवर जिले में स्थित है। तो इसका राइट हो जाएगा अलवर जिला। अगला है, चंद्रभागा मेला राजस्थान में के निम्नलिखित में से किस जिले में आयोजित किया जाता है? तो कहाँ पर आयोजित किया जाता है दोस्तों चंद्रभागा मेला? तो ये इसका आंसर हो जाएगा झालावाड़ में। ये क्वेश्चन दोस्तों कुछ देर पहले भी आया था कि चंद्रभागा मेला ये दिया हुआ है झालावाड़ में। तो यदि आपने पेपर को ध्यान से किया है तो एक क्वेश्चन से आपके दोनों क्वेश्चन सही हो रहे हैं। चंद्रभागा मेला कहाँ पर बढ़ता है? झालावाड़ में बढ़ता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रीय स्तर पर सरसों अनुसंधान केंद्र स्थित है। तो राष्ट्रीय स्तर पर सरसों अनुसंधान केंद्र है वह कहाँ स्थित है? तो वह है सेवर में। तो इसका सही उत्तर होगा सेवर। दोस्तों आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, सौ में से कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं, कितने नंबर बन रहे हैं, वो आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं, जिससे हम इसकी कट ऑफ मार्क्स कितनी रहेगी उसका अंदाज़ा लगा सकें। तो आपको इसके बारे में भी एक आइडिया वीडियो बनाकर हम जरूर देंगे। नेक्स्ट है दोस्तों, कम सांद्रता में एंट्राजीन का छिड़काव रिक्त स्थान प्रकार के वाष्पोत्सर्जन रोधी के रूप में कार्य करता है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा रंध्र बंद करने वाला, रंध्र बंद करने वाला। तो ये डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला है दोस्तों, आलू की सुषुप्तावस्था को दूर करने के लिए काम आने वाला रसायन निम्न में से कौन सा है? तो कौन सा रसायन है दोस्तों? तो ये बयालीस नंबर का क्वेश्चन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थायो यूरिया। तो आलू की सुषुप्तावस्था को दूर करने के लिए काम आने वाला रसायन है थायो यूरिया। तो इसका सही उत्तर होगा थायो यूरिया। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन से प्रकार के उर्वरक सामान्यतः भारत विदेश में निर्यात करता है? तो कौन से उर्वरक है वो भारत विदेश में निर्यात करता है? तो वह है दोस्तों नत्रजन वाले। तो इसका राइट आंसर होगा नत्रजन वाले, यानी नाइट्रोजनस। इंग्लिश में देखें तो नाइट्रोजनस इसका राइट सही होगा, ये उच्चारण में गलत हो जाता है हिंदी में। नेक्स्ट है सिंगल सुपर फास्फेट में सल्फर का अंश कितना प्रतिशत होता है? तो सिंगल सुपर फास्फेट में सल्फर का अंश होता है तो वह होता है दोस्तों बारह प्रतिशत। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बी बारह प्रतिशत। अगला है राजमा की फसल के लिए संस्तुत नत्रजन की मात्रा यानी नाइट्रोजन की मात्रा कितनी किग्रा प्रति हेक्टेयर होती है? तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डी, यानी 110 से 120 किग्रा प्रति हेक्टेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन है खरपतवार नियंत्रण हेतु ब्राउन मैन्यूरिंग जो की एक विधि है कौन सी फसल के लिए सामान्यतः अपनाई जाती है? तो कौन सी फसल के लिए अपनाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा धान की सीधी बुआई के लिए। तो इसका डी सही उत्तर हो गया। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक हेक्टर रिक्त स्थान सेंटीमीटर पानी के बराबर होता है। तो एक हेक्टर दोस्तों कितने सेंटीमीटर पानी के बराबर होता है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी, यानी एक लाख लीटर सेंटीमीटर पानी के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लवणीय मृदाओं को किस विधि से सुधारा जा सकता है? तो जो लवणीय मृदा है उनको किस विधि के द्वारा सुधारा जा सकता है? तो इसका सही उत्तर होगा निस्पंदन विधि के द्वारा। तो इसका ए राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है जलवायु परिवर्तन से क्या अभिप्राय है? तो जलवायु परिवर्तन से क्या अभिप्राय है दोस्तों? तो जलवायु परिवर्तन से लंबे समय के मौसम में बदलाव, तो डी इसका सही उत्तर हो गया। अगला है मृत्तिका कणों का व्यास होता है। तो मृत्तिका कणों का व्यास क्या होता है? तो मृत्तिका कणों का व्यास होता है जीरो पॉइंट जीरो जीरो दो मिमी से कम। तो इसका ए है वो राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न है दोस्तों, अमोनियम सल्फेट उर्वरक की तुल्यांकी अम्लीयता कितनी होती है? तो कितनी होती है दोस्तों? तो इसकी अम्लीयता होती है 110। तो इसका राइट आंसर हो गया सी, इसका सही उत्तर हो गया। अगला प्रश्न है निम्न फास्फोरस उर्वरकों में से कौन सा अम्लीय मृदा में उपयोग हेतु उपयुक्त है? तो कौन सा है दोस्तों? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो इसका सही उत्तर हो गया, जो बावन नंबर का क्वेश्चन है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा रॉक फॉस्फेट। तो ए इसका राइट आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ये हो गया। तो अगला है, निम्न में से कौन सा द्विवर्षीय खरपतवार का उदाहरण है? तो कौन सा है जो द्विवर्षीय खरपतवार होती है उसका उदाहरण है? तो इस कौन सा क्वेश्चन है दोस्तों? तिरपनवा क्वेश्चन है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? तो तिरपन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा इकोरियम एंटीबस। तो इसका राइट हो जाएगा डी, इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो चौवन नंबर का क्वेश्चन है तो वह है कक्षस्थ कलिकाओं का शाखाओं में बड़वार कहलाती है। तो कक्षस्थ कलिकाओं का शाखाओं में बड़वार क्या कहलाती है? तो बड़वार दोस्तों वह है कहलाती है कल्ले फूटना। तो बी इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है दोस्तों, संकुल मक्का के प्रमाणित बीज उत्पादन हेतु न्यूनतम पृथक्करण दूरी होनी चाहिए। तो न्यूनतम पृथक्करण दूरी है वो कितनी होनी चाहिए? तो वह होनी चाहिए 200 मीटर। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 200 मीटर। अगला है जिया मेज एवर्टा रिक्त स्थान का वानस्पतिक नाम क्या है? तो जिया मेज एवर्टा है, इसका राष्ट्र जो वानस्पतिक नाम है वह हो जाएगा जिया मेज एवर्टा। तो पॉपकॉर्न का वास्तविक नाम है, तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है दोस्तों, निम्न में से कौन सा पोषक तत्व है क्लोरोफिल का अवयव है? तो क्लोरोफिल का अवयव कौन सा है? तो क्लोरोफिल का अवयव है दोस्तों मैग्नीशियम। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मैग्नीशियम। अगला प्रश्न है, अवनलिका क्षरण की रिक्त स्थान की बढ़ती अवस्था है। तो अवनलिका जो क्षरण है वह किसकी बढ़ती अवस्था है? तो वह रील क्षरण की बढ़ती अवस्था है। तो ए इसका सही उत्तर हो गया। अगला है दोस्तों, वह पोषक तत्व है जो स्टोमेटा की गति और पौधों की कोशिकाओं की स्थिति को बनाए रखता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पोटेशियम। तो बी इसका सही उत्तर हो गया। अगला प्रश्न है, मक्का की दो पंक्तियों के मध्य उड़द की एक या दो पंक्तियां लगाना उदाहरण है, किसका उदाहरण है दोस्तों? तो ये सहचर फसलों का उदाहरण है। तो इसका ए इसका सही उत्तर हो गया। अगला क्वेश्चन है, दुर्गापुरा मधु किस फसल से संबंधित किस्म है? तो दुर्गापुरा मधु है वह किस फसल से संबंधित किस है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों तरबूज। तो ए इसका सही उत्तर हो गया। अगला है दोस्तों, अंगूर में संगाई की कौन सी विधि के से सर्वाधिक उत्पादन प्राप्त होता है? तो कौन सी विधि से सर्वाधिक उत्पादन प्राप्त होता है? तो यह होता है पंडाल से। तो इसका सही उत्तर क्या हो गया? पंडाल हो गया। नेक्स्ट है दोस्तों, राजस्थान के किन जिलों में किन्नू का अधिकतम उत्पादन होता है? तो ये होता है गंगानगर हनुमानगढ़ में। तो इसका बी है वो राइट आंसर हो गया। किन्नू एक संतरे की किस्म है, इसका उत्पादन सर्वाधिक होता है तो गंगानगर हनुमानगढ़ में होता है राजस्थान में।
अगला है दोस्तों, खजूर का प्रसारण किसके द्वारा होता है? तो खजूर का प्रसारण किसके द्वारा होता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो ये होता है सुकर्स के द्वारा। तो ए इसका सही उत्तर हो गया। अगला है दोस्तों, राजस्थान में अनार की कौन सी बहार सबसे उपयुक्त है? तो कौन सी बहार है? तो यह है मृग बहार। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मृग बहार। तो इसका ए है वह सही उत्तर हो गया। अगला है दोस्तों, अफ्रीकन मेरीगोल्ड यानी गेंदा का वानस्पतिक नाम क्या है? तो गेंदा है, अफ्रीकन मेरीगोल्ड है, इसका वानस्पतिक नाम क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा टेगेटस इरेक्टा। तो बी इसका सही उत्तर हो गया। अगला दोस्तों, निम्न में से कौन सी विधि को सघन बागवानी कहा जाता है? तो कौन सी विधि को कहा जाता है सघन बागवानी? तो ये ट्रक गार्डन को कहा जाता है। तो ए इसका सही आंसर हो गया। नेक्स्ट है दोस्तों, चूर्णी फफूंद कौन से फल का प्रमुख व्याधि होती है? कौन से फल की प्रमुख बीमारी होती है चूर्णी फफूंद? तो ये इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आम, बेर, अंगूर, उपरोक्त सभी। तो ये सभी में होती है, तो डी है इसका सही उत्तर हो गया, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है दोस्तों, सिंदूरी किसकी कसम है? तो सिंदूरी है यह अनार की कसम है, तो बी इसका सही उत्तर हो गया। आम का सर्वाधिक उत्पादन कौन से राज्य में होता है? दोस्तों आम का उत्पादन होता है वह होता है उत्तर प्रदेश में, तो सी इसका सही उत्तर हो गया। अगला है गुलाब की खेती खाली क्षेत्र में छंटाई का समय है, तो क्या समय है गुलाब की खेती में छंटाई का? तो अक्टूबर नवंबर इसका सही समय है, तो ए इसका सही उत्तर हो गया। बेहतर नंबर का प्रश्न है यह है दोस्तों, जेम बनाने के लिए कौन सा फल उपयुक्त रहता है? तो जेम बनाने के लिए कौन सा फल उपयुक्त रहता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो इसका होगा अनानास, तो बी इसका सही उत्तर हो गया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा फल विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है? तो कौन सा फल है वो विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है? तो विटामिन सी दोस्तों आंवले में पाया जाता है, लेकिन बारबाडोस चेरी है वो सबसे अच्छा स्रोत है विटामिन सी का। तो तिहत्तर नंबर का क्वेश्चन है, इसमें राइट आंसर हो जाएगा बी। अगला प्रश्न है दोस्तों, आम की बोनी किस्म कौन सी है? तो आम की बोनी किस्म कौन सी है? तो आम की बोनी किस्म है अम्रपाली, तो डी इसका सही उत्तर हो गया। तो दोस्तों नेक्स्ट है, भारत में किस फल का सबसे ज्यादा उत्पादन होता है? तो किस फल का उत्पादन होता है? तो केला है, वह बनाना है, वह सबसे ज्यादा उत्पादन राजस्थान भारत में होता है, तो इसका बी इसका राइट आंसर हो गया। दोस्तों पिचहत्तर परसेंट हो गए, पच्चीस परसेंट बचे हैं। दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। तो सभी दोस्तों के साथ हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। नेक्स्ट है दोस्तों, गरीब आदमी का संतरा किसे कहा जाता है? तो गरीब आदमी का संतरा है वह कहा जाता है टमाटर को, तो इसका सी है वह सही उत्तर हो गया।
विंटर चेरी के नाम से कौन सा औषधीय पौधा जाना जाता है? तो विंटर चेरी है, इसके नाम से कौन सा पौधा जाना जाता है दोस्तों? तो इसके नाम से जाना जाता है अश्वगंधा। तो इसका ए है वह राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न है दोस्तों, ग्लेडियोलस फूल को क्या कहते हैं? तो ग्लोडियोलस फूल है, इसको क्या कहते हैं? इसको दोस्तों स्पाइक कहते हैं। तो ए इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है, हेड किस फसल का आर्थिक भाग है? तो हेड है वह किस फसल का आर्थिक भाग है दोस्तों? तो वह फूल गोभी का है। तो इसका ए है वह सही उत्तर हो गया। अगला है अस्सी नंबर का क्वेश्चन है, वह है खीरा वर्गीय फसलों में पादप हार्मोन का सेक्स फॉर्म बदलने के लिए कब छिड़काव करते हैं? तो खीरा वर्गीय जो फसल है उसमें पादप हार्मोन का सेक्स फॉर्म बदलने के लिए छिड़काव कब करते हैं? तो वह दो चार सच्ची पत्ती अवस्था में करते हैं। तो इसका ए है वह राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न दोस्तों, भेड़ में समागम की क्रिया को कहते हैं। तो भेड़ में जो समागम की क्रिया होती है उसे दोस्तों क्या कहते हैं? उसे टम्पिंग कहते हैं। तो बी है इसका सही उत्तर हो गया। अगला है अविकालीन नस्ल है। तो अविकालीन नस्ल है किसकी? बकरी की है, गाय की है, भेड़ की है या सुअर की है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो ये भेड़ की नस्ल है। तो इसका सी राइट आंसर हो गया। अगला है, किस पशु के दूध में इंसुलिन की मात्रा ज़्यादा होती है? तो किस पशु के दूध में होती है इंसुलिन की मात्रा ज़्यादा? तो ये ऊँटनी के दूध में होती है। तो सी है इसका सही उत्तर हो गया। अगला है दोस्तों, रट या मस्त अवस्था किस पशु को देखने को मिलती है? किस पशु में देखने को मिलती है? तो रट या मस्त जो अवस्था होती है वह दोस्तों ऊंट में देखने को मिलती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, इसका सही उत्तर हो गया। अगला प्रश्न है, पशु में गलघोंटू बीमारी का कारण है। तो गलघोंटू बीमारी है, इसका कारण है दोस्तों जीवाणु। तो ए इसका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट है, दुग्ध बुखार बीमारी का कारण है। तो दुग्ध बुखार बीमारी है, इसका कारण है दोस्तों उपापचयी। तो उपापचयी डी है, ये इसका सही उत्तर हो गया, यानी मेटाबॉलिक राइट आंसर हो गया। अगला है दोस्तों, पशुओं में खुरपका मुंहपका बीमारी का कारण क्या है? तो पशुओं में जो मुंहपका खुरपका बीमारी होते हैं इसका वायरस या विषाणु इसका कारण है। तो ए इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट है दोस्तों, किस बीमारी में पशु का पोस्टमार्टम नहीं किया जाता? तो किस बीमारी में नहीं किया जाता है पशु का पोस्टमार्टम? तो इसका सही है दोस्तों एंथ्रेक्स। तो ए इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न है, दूध में स्ट्रिप कप टेस्ट द्वारा किस बीमारी का पता लगाया जाता है? तो दूध में दोस्तों स्ट्रिप कप टेस्ट के द्वारा किस बीमारी का पता लगा, लगाया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो वह होगा दोस्तों मेस्टाइटिस। तो इसका ए है वो सही उत्तर हो गया। अगला है दोस्तों, गाय के दूध का पीला होने का कारण क्या है? तो गाय का दूध पीला होने का केरोटीन के कारण गाय का दूध पीला होता है। तो बी इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है दोस्तों, राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान है ये कहाँ है दोस्तों? तो ये करनाल में स्थित है। तो इसका ए है राइट आंसर। नेक्स्ट है, दूध में उपस्थित वसा का पता किस विधि के द्वारा लगाया जाता है? तो दूध में जो वसा उपस्थित होती है उसका पता दोस्तों गर्बर के द्वारा लगाया जाता है। तो सी इसका सही उत्तर हो गया। नेक्स्ट है, टोंड दूध में उपस्थित वसा व एस एन एफ की प्रतिशत मात्रा होती है। तो टोंड दूध में ये कितनी मात्रा होती है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन से आठ पॉइंट पाँच प्रतिशत। तो ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्न में से कौन सी गाय की नस्ल भारवाह के लिए जानी जाती है? तो कौन सी गाय की नस्ल जानी जाती है? नागौरी गाय की जानी जाती है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वयस्क गाय का स्थायी दंत सूत्र है। तो वयस्क गाय है इसका स्थायी दंत सूत्र क्या होगा? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ए, ए है इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, वसा की मात्रा भैंस की किस नस्ल में सर्वाधिक पाई जाती है? तो वसा की मात्रा है यह भैंस की भदवारी नस्ल में सर्वाधिक पाई जाती है। तो डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी भैंस की नस्ल नहीं है? तो कौन सी भैंस की नस्ल नहीं है? तो इसके राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? तो राठी है, ये भैंस की नस्ल नहीं है। तो डी है इसका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों अभी तक आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो पहले आप हमारे वीडियो को लाइक करें। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब के बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो उसके पास जो घंटे का निशान बना हुआ है उस घंटे के निशान को जरूर दबा दें, जिससे हमारे आगे आने वाले सभी वीडियो की सूचना तुरंत वीडियो डालते ही आपको मिल सके। हमारा डेली का करंट अफेयर्स, साप्ताहिक करंट अफेयर्स डालते हैं, महीने का करंट अफेयर्स डालते हैं, पॉलिटिकल साइंस, जनरल साइंस व अन्य कंपटीशन एग्जाम से संबंधित जितनी भी भर्तियाँ आती हैं उन भर्तियों के पेपर, उनकी सूचना तथा उनके आंसर की भी हम उपलब्ध करवाते हैं। तो इसके लिए आप हमसे जुड़े रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हसियाकार सींग भैंस की किस नस्ल का प्रमुख लक्षण है? तो किस नस्ल का प्रमुख लक्षण है? तो ये सुरती भैंस का है। तो इसका ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला है दोस्तों, भारत की बकरियों की सबसे बड़ी नस्ल है तो जमुनापुरी, जमुना पारी है। तो इसका सी इसका राइट आंसर हो गया। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो यह है दोस्तों मकुदम में। तो इसका डी है, ये राइट आंसर हो गया, मकुदम इसका सही उत्तर हो गया। दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। तो आपके सौ में से कितने प्रश्न आपके सही हो रहे हैं वो भी आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। धन्यवाद दोस्तों।